Hello friends, welcome back to my channel pregnancy care and advice. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिना अल्ट्रासाउंड के आप ये कैसे आइडिया लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या फिर बेबी गर्ल को। तो आज मैं आपको 10 ऐसे इंडिकेशंस देने वाली हूँ जिससे कि आप इजीली घर पर ही ये पता लगा सकते हैं कि आपने बेबी बॉय कंसीव किया है या फिर बेबी गर्ल। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिस ना हो। दोस्तों, वैसे तो हर महिला की ये तमन्ना होती है कि वो माँ बन जाए और माँ बनने की जो खुशी होती है वो सबसे अलग होती है, तब चाहे वो एक बेटे को जन्म दे या फिर एक बेटी को। लेकिन फिर भी महिलाएं जैसे ही कंसीव करती हैं उनके अंदर एक सवाल चल रहा होता है और वो ये है कि एक लड़का होगा या फिर एक लड़की होगी, ताकि वो आने वाले शिशु के स्वागत की तैयारियां बहुत ही अच्छे से कर सके। तो दोस्तों, सबसे पहला और सबसे बड़ा लक्षण है आपके पेट का आकार। तो दोस्तों, अगर आपके पेट का निचला हिस्सा फूला हुआ और उभरा हुआ हो तो ये गर्भ में लड़का होने का संकेत माना जाता है। वहीं अगर आपका पेट ऊपर की तरफ निकला हुआ है और बिल्कुल गोलाकार है तो ये लड़की होने का संकेत माना जाता है। दूसरा लक्षण है दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके हाथ पहले से ज्यादा सुंदर दिखने लगे और आपकी हथेली सॉफ्ट हो जाए तो ये लक्षण एक लड़की होने का लक्षण माना जाता है, क्योंकि ये माना जाता है कि लड़कियां सौम्यता को बढ़ावा देती हैं, इसलिए जब आप लड़की कंसीव करते हैं तो आप पहले से भी ज्यादा सुंदर दिखने लगती हैं। तीसरा लक्षण है दोस्तों, पैरों का ठंडा पड़ना। तो प्रेगनेंसी के दौरान अगर गर्भवती महिला के पैर ठंडे रहते हैं तो ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। चौथा लक्षण ये माना जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर गर्भवती महिला को बाईं करवट लेकर सोना पसंद है तो ये एक बेबी बॉय का सिम्टम माना जाता है। पांचवा लक्षण है दोस्तों हेडेक। प्रेगनेंसी के दौरान अगर शुरुआत से ही आपको सर में दर्द की समस्या बनी रहती है और ये समस्या आपकी पूरी प्रेगनेंसी चलती है तो ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। बात करें छठवें लक्षण की, तो छठवां लक्षण, अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज्यादा हेयर फॉल हो रहा है, आपके बाल काफी ज्यादा खराब होने लगे हैं, काफी ज्यादा डल हो गए हैं, तब ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। सातवां और सबसे बड़ा लक्षण है, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आप अच्छी मात्रा में पानी पी रही हैं, उसके बाद भी आपका जो यूरिन का कलर है वो बहुत ज्यादा येलो है तो ये भी बेबी बॉय होने का लक्षण माना जाता है। और अगर आपके यूरिन का कलर हल्का पिंकिश है और डल है, ज्यादा डार्क येलो नहीं है, तो ये माना जाता है कि आपने एक बेबी गर्ल कंसीव की है। बात करें आठवें लक्षण की, तो अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपका बहुत ज्यादा मीठा खाने का मन हो रहा है तो ये भी एक लक्षण माना जाता है बेबी बॉय होने का। वहीं अगर आपका बहुत ज्यादा चटपटा या फिर तीखा खाने का मन करता है तो ये लक्षण माना जाता है बेबी गर्ल होने का। नौवां लक्षण है दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपको भूख कम लग रही है, आपका बहुत ज्यादा वॉमिटिंग करने का मन हो रहा है, जी मचला रहा है, तो ये माना जाता है कि ये भी एक बेबी बॉय होने का लक्षण है।
बात करें दसवें और अंतिम लक्षण की, तो अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके फेस पर पिंपल्स निकल आए हैं, फेस पर छाइयाँ बहुत ज़्यादा पड़ने लगी हैं, तो ये एक लक्षण माना जाता है बेबी बॉय का। तो दोस्तों ये थे वो 10 बड़े लक्षण जो अगर आपको आपकी प्रेगनेंसी के दौरान नजर आते हैं तो ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है। हालांकि इसका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है, इसलिए आपको इसका कोई भी गलत मतलब नहीं निकालना है। ये मात्र आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए बताया जा रहा है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।